नमस्कार एक्यूज 24 देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ आन्या से देखे चुराग पासवान की पार्टी यानि की लोग जुन सकती पार्टी राम विलास में चलरी अस्तीरता से जोड़े मत भेदों ने राज़ुतिक बहस को छेड़ दिया है समर्थकों का एक पक्ष मानता है कि चुराग पासवान की पार्टी के लिए एक नया जोश और यूवा दिस्टी कौन को लेकर आया है लेकिन जुब हविश्य में पार्टी को मजबूती देगा वही दूसरी और आलोचु को कहना है कि पार्टी में आंत्रिक असंतोर्ष और नेत्तु के मुद्दो को चुराग प्रभावी ढंक से नहीं संभाल पा रहे हैं जोससे कई वरिश नीता पार्टी से नाकुष रज़र आ रहे हैं लेकिन एक बात ये भी कही जा रहे है कि उनके अनुभव की कमी और विचारधारा में तार्मिल की कमी पार्टी को कमजूर कर रही है लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या चुराग पार्टी को एक जुट रखने में सफल होंगे या आंतर विभाजुन उनके रुटत शमता पर सवाल खड़ी कर देगा तो इस तमाम मुद्दों पर शम बात करेंगे और बात करने के लिए इमेंड चाहिए हमेशा से सक्रे रही है लेकिन अभी सबसे बड़ा सवाल यही है कि चिराग पासवान की पार्टी में फूट का मामला सामने आ गया है तो उसको लेकर चर्चा भी काफी तेज हो गई है तो उस मामले में आप क्या कहिएगा देखी अगर बात की जाए लग जनसक्ती पार्टी की तो आए दिन ऐसे मामले सामने आते हैं और कहा जाए तो इस पार्टी के जो चहरे और कदावर नेता हैं चिराग पासवान जी हमारे केंद्रिय मंत्री वो काफी चर्चे का विसाय बने रहते हैं चाहे बात की जाए राजनिती गल्यारों में हल्चल तेज रहती है और कहा जाए तो कई बड़े विपक्चे की नजर हमेशा LZPR पार्टी पर बनी रहती है ऐसे तमाम वो कारे कर जाते हैं जो एक चर्चे का विसाय बन जाता है लेकिन अभी जो बाते निकल कर सामने आ रही है पार्टी में तूट की लेकिन जिस मजबूती के साथ चिराग पासवान लोगों के समक्ष पार्टी की साच करता को दर्श राते हैं उसमें कहीं भी पार्टी में तूट की बाती नहीं आती है पाँचो के पाचो सांसद नियुकर चिराग पास्वान के पीछे आगे नजरा जाते हैं कहा जाए उनके पाठी की सबसे चर्चे वाली दोनों महिला सांसद भी डट कर जन्ता के बीए जाती है और उनके जुबांग से भी सिर्फ पाठी की तारीफे नजराती है तो सबसे बड़ी बात हो गई है कि ये टूट की जो बात निकल कर सामने आ रहे हैं वाकए पार्टी मेड टूट है तूप्स अधर की बात जब निकल कर सामने आती दो बड़ी बातों कभी खुलासा होता है चिराग पासवान इन दिनों दमखम के साथ अपने अकेले अंदाज के साथ नज़र आ रहे हैं जैसा कि याद होगा RLJP पार्टी के सबसे बड़े संस्थापक और काज है तो काफी जानी माने उनके चाचाप पशुपती पारस कई बार चिराग पासवान को अकेला किये जोरान चिराग पासवान अकेले पुरे दमखम के साथ जनता के बीच मौजूद रहे और फिर से चिराग पासवान के कई ऐसे वीडियो सोसल मीडिया पर चर्चे में बना जहां चिराग पासवान अकेले दिखे गए और वहां से इन बातों का उठना कहीं न कहीं बड़ी बातों का खुल कर सामने आना है इस नहीं हाँ मेरा आप से सवाल ये रहेगा कि राजुत तिवारी लज़ेपियार से काफी नराज नज़र आ रहे हैं ठीक है उनका एक ये भी खबर सामने आ रहा है कि वो जल्द ही जन सुराज का दामन थामने वाले इसको लेकर अटकरे काफी तेज हुई है तो उस मामले में आपका क्या विचार है देखे तानिया चराग पासवान की जो पार्टी है लज़ेपियार रामवलास उसमें लगातार खबरे आ रही है कि टूट हो सकती है पार्टी के अंदर कई ऐसे नेता और कई ऐसे विधायक है जो साफ तर पर ये संकेत जाहिर कर रहे है कि वो शायद पार्टी चोड़ सकते हैं और शायद जन सुराज के तरफ उनके कदम बढ़ सकते हैं सीरी तोर पर राजुतिवारी की हम बात कर रहे हैं, वो प्रदेश अध्यक्ष हैं LGPR में, और वो चार साल से इस पदवी पर विराजमान हैं, पहले वो 2015 में गोविंद गंज से विधायक थें, फिर अगर 2015 के बिहार विधान सभा चुनाओ की बात करें तो उन्होंने जीत हास टिकेट मांगा था, चुराक पासवान से भी ये कहा था कि 2024 के लोग सभा चुनाओ में उन्हें वालमीकी नगर से टिकेट दी जाए, लेकिन किसी कारणवर्ष वो टिकेट उनके पास नहीं आ पाया, ये टिकेट जेडियू के पास चला गया, उसके बाद से ही उनकी की साफ तोर पर सामने देखने को मिल रही है, जिसके कारण उन लगतार नाराज चल रहे हैं, अब 2025 के बिहार विधान सभा चुनाओ को ले करके वो फिर से इच्छा जाहिर कर रहे हैं कि वो गोविंद गंज से लड़ना चाहते हैं, लेकिन देखिए अभी अगर गोविंद से लिए चुनाओ लड़ सकते हैं या फर प्रिशान की सोर की और रुख खड़ सकते हैं, जैसा कि राजो तिवारी लगतार चिराग पसवान से मांगे करें, लेकिन चिराग पसवान उनकी मांगो को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, और इससे कहने कहीं पार्टी में चूट हो कहा जाए तो चिराग पसवान एक सूच के साथ आगे बढ़ रहे हैं, यूवा चहरू को ही दमखं के साथ आगे बढ़ाए जगा, जैसा कि आपको याद होगा उनके पाँचो के पाँचो सांसदों में य तीन सांसदों खुद यूवा हैं, और कहा जाए तो बड़ी चहरे के साथ वो अपने काम को भी आगे बढ़ा रहे हैं, यूवा सोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जो पहले की लोग हैं, जो चिराग पसवान के पिता जी के सम्मान में चलते हैं, इस दौरान चिराग पसवान के लिए सबसे बड़े खत्री की घंटी हो जाती है, प्रश्ण भी दागे गए कि चिराग पस्वान आखिरकार ऐसा क्यों कर रहे हैं तो चिराग पस्वान ये भी बाते साफ जाहिर किये थे कि हमारे पार्टी में कोई आए और जाए उससे हमें फर्क नहीं पड़ता मैं वह चहरा हूं वह नेता हूं जो अकेले दंखम के साथ च चिराग पस्वान नगतार बोलती हैं जब भी पार्टी में ठूट होती है बात की जडियू के कई कई कदावर निताओं का जाना आरजेडी से कई निताओं का जाना तो चिटाग पस्वान पुरे दंखम único मेरे साथ खड़े रहते हैं हमारी पार्टी में टूट की बाती कभी नहीं होती है लेकिन वो ये बात भूल रहे हैं कि जो पूरा नहीं देता है जो काफी समय से उनके पार्टी में शामिल है अगर उन्हें इज़त प्रतिस्था सम्मान नहीं दिया जापा है तो कई नहीं पार्टी में टूट क को काफी आक्रोज के साथ बोले हैं और ऐसे कई वीडियो सोसल मीडिया पर भी प्रभावित है जी तने एक और बात इसमें सामने आ रही है सिर्फ राजुतिवार ही ने बलकि कई और ऐसे लोग है उनके पार्टी के जो लगतार उठकर के सामने आ रहे हैं हाली का अगर खबर देखने को मिले तो राकेश रोशन जिन्होंने दो नवंबर को इस्तीफा दिया है वो उप प्रदेश उपाध्यक्ष के पक्ष पर थे और आईटी सेल भी देख रहे थे लगतार का तो उनके पार्टी से स्तीफा दे दिया जो कि बहुत बड़ा सवाल अं से चुनाओ लड़ना चाहते थे जिसकी टिकेट की वो लगतार मांग कर रहे थे लेकिन ये टिकेट जेडियू के पाले में चला गया और जेडियू के अभिशेक जाग इस पर अपने प्रत्याशिक रूप में खरे हुए तो कहीं न कहीं राकेश रोशन की भी नाराजगी स साफ तोर पर देखने को मिल रही है अब ताजा मामला राजुतिवारी का भी सामने आ रहा है देखिए असनेहा आपकी बातों से बिल्कुल सहमत है कि पाठी के कई नेताओं ने ये खुलकर खुला सकिया कि हम पाठी छोड़ना चाते हैं लेकिन बात आती है इस वक्त की सब राजुतिवारी मीडिया के सामने आए और उन्होंने बड़ा खुलासा कर दिया है बीना कुछ कहे हम चाहिए कि सबसे पहले हम उनके इस वीडियो को सुन लेते हैं कि आखिकार राजुतिवारी का ब्यान क्या सामने आ है तो देखिए इस वीडियो में तो बहुत पहले से चला रहा है कि हमारे तीन सांसत चले गए कभी चलाते हैं कुछ और देखे ये खंड्यंत्र है और मैं आपको मेडियम बता रहा हूं को मैं उनसे बात भी किया हूं और उनको लीगल नोटिस भी वेज़ूगा जुकि मेरा फोटो ने नियुच किया है और इ युल जुल ख़वर चलाना यह पीशे खंड्यंत्र है मैं उसे फोन पर भी बात किया उनको नोटिस भी प्यांदीगल भेजूंगा और इस सब चलता रहाता है हमारे तलकुत हमेशा जब भी हमारे नेता का मतलब एक अलग माहौल उन्होंने बना है इस सब नूज चलाते र मैं उचीत नहीं समझता हूं चुकि आप लोगोंने घेर लिया तो बूचनों कुछ बोलना ही पड़ेगा नय निश्चित रूप से इस पर मैं लीगल नोटिस उनको करूंगा कि उन्होंने कहां से यह खबर पाई है कौनसे बात हुई है इसका जबाब दे हैं इससे क्या हो लोजपासे की है मैं आज तक किसी दल का सदस हुआ हूं तो पहली बार लाइफ में राजनीत का कखगगः शुरू किया तो रामभिलास पासवान जी के नित्त में काम कर रहा है इसमें कहां से इपड़ बात है लेकिन आपको बता दिस निहा कि अभी राजतिवारी ने बड पाठी वो पाठी है जिसमने मेरे राजनीती करियर की शुरूआत की थी और मैं इसी पाठी से निरंतर आगे बढ़ता रहा हूं तो ये बड़ी जो बाते खुल कर सामने आ रही है कि पाठी वी टूट है राजतिवारी चिराग पासवान से नाराज चल रहे हैं पाठी हमेशा से मेरा साथ दिया है मेरी कई उमीदों पर उत्रा भी है इसलिए मैं इस पार्टी को बिल्कुल विच्छोड कर नहीं जा रहे हैं ये भरमाने वाली खबर है जब राजतिवारी इस तरह का ब्यान दे रहे हैं तो कहीं बड़ी बात है या फिर कहा जाए तो कई लोग विपक्ष के जो लोग हैं वो सीध्य तोर पर उनके अंदर खाने की पार्टी में ब्रहम की इस्तिती फैलाने की कोशिश कर रहे हैं जिसके वज़े से कहीं नहीं पार्टी में जो रुष्ट लोग है तो भी बिहार विधान समय नजदीक है इन बातों के लिए विपक्ष ल कह रहे हैं कि ब्रहमक खवरे विपक्ष के तरफ से फैलाई जा रही है जिससे पार्टी की को कमजोर सीधे तोर पर किया जा सकता है लेकिन दूसरा अंगल ये भी हो सकता है प्रिया हो सकता है कि अंदर उनकी ही प्लानिंग हो कहीं ने कहीं एंडिये के तरफ से वो चाह रहे तो सीधे तोर पर उनके ये मांग रहेगी कि उनके विधायक उनके सांसत की जो संख्या है वो लगतार उसमें बढ़ोतरी की जाए और ये तब भी जाहिर होता है जिस तरह से राजुतिवारी लगतार बातों को निकाल कर सामने आ रहे थे कि मुझे चिराग पासवान मेरी उम चल रहे थी जिसमें ये जाहिर हो रहा था कि उनके सांसत अब उनकी पार्टी का दामन चोड़ेंगे चिराग पासवान के जो भाई कहे जाते हैं राजेश वर्मा वो पार्टी छोड़ देंगे तो उस पे सामवी चौधरी कहा जाए तो राजेश वर्मा सामने आए मीडिय कस्ने का कारे करते हैं तो अगर आप अपने पार्टी के वर्ष्ट लोगों को तर्जियत नहीं दे रहे हैं तो उनका रुष्ट होना तो बनता है और चिराग के अगर बात की जाए तो तो ज़्यादा तर युवा चहरे को आगे लाना चाहते हैं। उसी तोर पर युवा की राजनीती पर ज़्यादा उनका भरोसा रहा है। शुडवात से ही देखने को मिला है जब से चड़ाग पासवान राजनीती में आ है। तो एक बड़ा कारण यह हो सकता है कि सीधे तोर पर वो अपने पुराने लोगों को उतनी तरजीहत नहीं दे रहे हैं जितना युवा चहरे को दे रहे हैं। वो लोग जो उनके साथ काफी लंबे समय से आ रहे हैं। अगर आप उनको वैल्यू नहीं कीजेगा तो यह बड़ा सवाल है। और दूसरा यह सवाल हो सकता है कि हो सकता है वो अपने बहनोई या फिर जमूई से सांसत जो अरुन भारती है उनका हश्टच्षेब जो है वो उनके पार्टी में काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है जिसके वज़े से उनके जो तमाम लोग है तमाम उनके विधायक नेता है इस बात को लेकर कि काफी रु मोदी के नाम का फिर से वाला जप रहे हैं फिर से पार्टी में टूटका मामला सामने आए गया तानिया आपको बता दे आपको याद होगा लोग सभा 24 का चुनाओ जिस वक्त चिराग पासवान मोदी के नाम लेते रहते थे मोदी का भी हाँ चिराग पासवान पर पूरे तक है आपको कुछ दिन पहले होगा कि किस तरह से चिराग पासवान नाराजगी जताते रहें बीजेपी के कई बड़े फैसरों पर और बीजेपी लगातार चिराग पासवान पर नकेल कसी 10-15 दिन रही थे कि चिराग पासवान की पूरी पट्री पर उनके सोच विचार आ बीजेपी के नेताओं के द्वारा कॉल किया जाने लगा उन्हें बुलाया जाने बड़ी-बड़ी बैठक होने रगी वहां से बाते निकल कर सामने आने लगी कि पशुपती पारस को राज जेपाल बना दिया जाएगा इस तरह इसे तमाम बाते खुल कर सामने आई लेकिन चिराग पासवान इन बातों को समझ गए और जल्द ही पच्री पर आ गए और फिर से ऐसा ही देखा जा रहे कि बिहार विधान सबस जहां चुनाओ नजदी का है तो चिराग पासवान फिर से मोधी का नाम लेना शुरू कर दिये हैं मोधी के इस शारो पर चलना शुरू कर दिये हैं विक्सित भारत बिहार की बाते करना शुरू कर दिये तो के ने कहीं इससे कहा जाए तो राजनीती पी और उनके वोट बैंक सांदे पर बहुत बड़ा असर दिखाता है तो फिर हाल के लिए बसुत नहीं ऐसे तमाम ख़बर के देखते हैं कि स्ट्मेटिफूर धर्निवाद